नमस्कार दोस्तो नोकरियान यूटूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है तो दोस्तो एक बहुत बड़ी खबर निकल करा रही है उन बच्चों के लिए जिन्होंने एच एससी गुरूप डी का फॉर्म फिलप किया था उनका इंतजार खतम होने वाला है क्योंकि हरियाना स्टाफ सेलेक्शन कमिसन के अंतरगत जो गुरूप डी की बरती होने वाली है उसकी एक्जाम डेट आच चुकी है तो दोस्तो वीडियो में हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं अगर आप इंट्रेस्टेड हैं तो वीडियो में लाश तक बने रहे हैं दरवाई जह तो दोस्तो जैसा आप देख वा रहे हैं यह एक मेल है जो मेल सेंड किया गया है तो डिस्टिक एजुकेशन ओफिसर कैथल को ठीक है यह क्यों किया गया है यह सारी परताल करने वाले हैं हम इस वीडियो में ठीक है तो आप देखेंगे तो जो डेट है 5-10-2018 रखी गई यह कैथल के लिए है ठीक है यह कैथल के लिए सेंड किया गया है तो देखिए इसमें दिया क्या गया है फ्रॉम धा अफिस्ट्री ने रही स्ट्रीक और सेलेक्शन कमिशनme मेज लंबर आगे बढ़ते हैं इसमें दिया क्या गया है तो दोस्तो वैसे तो ये ओफिशल इमेल से सेंड किया गया है जैसे आप देख पा रहे हैं इमेल जो secretary hsse01-gmail.com hssexambranch at the rate gmail.com से भेजा गया है तो कहने का मतलब यह है इस पर भरोसा तो किया दा सकता है लेकिन कहना कुछ भी जाइज नहीं होगा भी ठीक है लेकिन मैं आगे बता दू इसमें दिया क्या गया है तो 3 November 2018 को एक्जाम होके रहेगा रिटन एक्जामेंशन के लिए यह सारी चीज़ें मागी गई है infrastructure के बारे में जो है सूचना है मागी गई है बही कैथल के जो district education officer है उनसे ठीक है तो 4 November 2018 को भी एक्जाम होने वाला है 10 November 2018 और 11 November 2018 के लिए भी एक date रखी गई है 2000 के something पदो पर भरतियां होने वाली है तो कहने का मतलब यह है कि हरियाना पुलिस का जो है वो तो उस पर तो case सला हुआ उस भरति पर तो वो तो complete मेरे ख्याल से उस पर तो कुछ action लिया नहीं जाएगा तो जो दूसरी है जो बिल्कुल साफ है हरियाना गुरूप D की और आप जानते भी है 2019 क्या है चुनावी वर्स होने वाला है उसको मद्दे नजर रखते हैं बीजेपी सरकार अपना कारेकाल जो भी है अपने आपको मतलब साबित करने के लिए कोई ठोस कदम उठा सकती है यह क्या है एक्जामी में से सेंटर को लेकर ठीक है तो इसमें देखा जाए तो इसमें बताया गया है कि in various educational institutions of your district यह भेजा गया है capital education officer को कि आपके district में आप यह ensure करके बताईए कि furniture, invigilator, staff, water, electricity, supply and other centers with total capacity of 18,430 confirmed by you कि आपने जो 18,430 के जो sitting के बारे में बताया था उसमें आप एक बार अच्छे से देख लें कि जो staff है water, electricity, supply वगरा वगरा फरनीचर जो भी सुईदाए है वो सारी है या नहीं तो district education officer should again verify the capacity and infrastructure as no request for change in examination center will be accepted later तो उनसे पुछा गया है कि यह सारी चीज़े हैं तो ठीक है otherwise बाद में आप करोगे कि request exam center change कर दिया जाए तो बाद में मान्या नहीं होगा अब इसमें नीचे दिया गया है list of centers confirmed by you is attached here with filling in the additional information required kindly update this list by filling in the additional details mentioned in prescribed format and closed with list तो कहने का मतलब यह है इसमें बताया गया है कि आप जल से जल इस चीज़ को update करें कि सारी व्यवस्थाएं हैं तो उसके बाद हम आगे कोई कदम उठाएंगे ठीक है तो इसमें यही बात बताई गयी है जैसे आप देख पा रहे हैं नीचे क्या दिया गया है जैसे आप देख पा रहे हैं है तो आप mail कर सकते हैं जो email id दी गई है secretary hssc 01 at the rate gmail.com and hssc exam branch at the rate gmail.com ठीक है to the commission with two days positively तो दो दिन के अंदर जो है जो कैट्सल के education officer है उनको यह सारी detail इस mail पर करना होगा सारी व्यवस्थाएं हैं या नहीं ठीक है तो उसके बाद hssc की तरफ से कोई ठोज कदम उठाया जागा जैसा आप देख पा रहे हैं यह secretary examination for controller of examination of hssc पंचकुला की तरफ से यह गीद दिया गया है ठीक है यह देख नीचे देख पा रहे है एक copy is forward to deputy commissioner कैथल तो कहने का मतलब यह है कि जो deputy commissioner of कैथल है उनको यह copy forward की गई है जैसा मैंने पहले बता दिया आपको तो इसमें तो बस इतना ही बताया गया है कि इसी स्थारी को exam होने वाला है 18,430 candidates के लिए जो examination center अलोट किये गए हैं उनमें सारी स्विदाएं हैं या नहीं अब जो कैथल के जो education officer है उनको बताना है HSSC को कि भई यह सारी स्विदाएं हैं तो हम आगे कोई कारवाई करते हैं तो मेरे ख्याल से दोस्तों यह HSSC group D के लिए ही होगा तो दोस्तों यह information थी आपके साथ share करनी थी एक छोटी सी information थी आपके साथ share करनी थी तो आसा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करें और like करने के बाद आपके पास जितने भी study related facebook और whatsapp group है उनमें share जरूर करते हैं ठीक है दोस्तों उसका फायदा यह होगा कि आपके सगे संबंदी भाई दोस्त जो भी हैं आपके group D के लिए जो भी तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी में और जोर लगा दे क्योंकि ज़्यादा समय रहा नहीं है ठीक है एक डेड़ महीने के something time है तो ज़्यादा ऐसी कुछ बात है नहीं तो दोस्तों देखते हैं होता क्या है आप अपने comment box में डालिए कि आपको क्या लगता है कि एक्जाम होगा या नहीं ठीक है आपका क्या सोचना है सरकार इस पर क्या कारवाई करती है यह होगा या नहीं या फिर यह notice है fake है आप यह बता दीजिए आपको क्या लगता है ठीक है आप comment box में अपनी राय डाल दीजिए ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं next video में एक नए information के साथ तब तक के लिए जहिन